Hi traders, this is Gurpreet Singh here once again, welcome back to our channel. So बात करते हैं कि क्या ट्रेड प्लान हो सकता है निफ्टी बैंक निफ्टी के लिए मंडे के दिन आपके लिए। सो, उससे पहले अगर मैं बताऊं तो आज निफ्टी बैंक निफ्टी में हमें अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली, तो लगभग मैंने 370 पॉइंट कैप्चर किए हैं इस पूरे दिन में बैंक निफ्टी में। सारे स्क्रीनशॉट्स अवेलेबल हैं मेरे ट्रेड एंट्रीज़ के अपने Telegram ग्रुप में। सो, मैं लास्ट में यही चीज़ कहना चाहूँगा शुरू करने से पहले, देखिए अगर आप लोग मेरे वीडियोस रेगुलरली देख रहे हैं ना, जो मैं ट्रेड प्लान का वीडियो डालता हूँ डेली, मैं हर एक शाम को एक वीडियो डालता हूँ ट्रेड प्लान का, ऐसा वीडियो, तो आपके लिए मेरे हिसाब से पैसा बनाना मुश्किल नहीं। You can easily make a lump sum amount, आप सौ डेढ़ सौ पॉइंट आप इजीली कैप्चर कर सकती है इस टाइप के, जैसे मार्केट अभी कुछ दिनों से ट्रेंडिंग चल रहा है। जस्ट आपको वीडियो देखना है और समझना है कि मार्केट कैसे काम करता है। सो, चलिए अभी बात करते हैं ट्रेड प्लान की। सो, अगर मैं बात करूँ निफ्टी की, निफ्टी से शुरुआत करते हैं हम लोग। सो, देखिए जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में भी कहा कि निफ्टी पाँच दिन से रेगुलरली हाई ब्रेक करता जा रहा है, एक भी दिन का क्लोजिंग नीचे नहीं है। तो रेगुलरली आप गिनिए एक दो तीन चार पाँच और आज छठा दिन हो, टोटल छः दिन हो गए। सो, यहाँ से हमें पता चला पता चलता है कि निफ्टी अच्छा खासा बुलिश है। दूसरी चीज़ क्या है कि हमारा मंथली सीपीआर के ऊपर है, प्लस मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग है और हर एक दिन हाई निकल रहा है। तो आप निफ्टी में लॉन्ग का ट्रेड क्यों नहीं लोगे? आप जैसे ही देखो स्विंग है, आप यहाँ पे जैसे ही स्विंग हाई निकला, आप यहाँ पे लॉन्ग का ट्रेड इनिशिएट करिए, क्यों नहीं करेंगे आप लोग, है ना। ये चीज़ें आपको तभी समझ में आएंगी जब आप लोग रोज़ चार्ट को एनालाइज करेंगे, रोज़ चार्ट को देखेंगे, समझेंगे और मेरे वीडियोस देखते हैं तो आप इजीली ये चीज़ों को भी प्रेडिक्ट कर सकते हैं। सो ऑल दो बात करूँ तो निफ्टी में आ, बात करूँ तो हमारे लिए अभी जो मेन इंपॉर्टेंट लेवल है, सो निफ्टी एक बुल रैली के लिए रेडी है। बस हमारे पास जो एक हर्डल है वो है ये वाला 19,991 और दूसरा है 19,867, क्योंकि ये लेवल जो है हमारा इम्पॉर्टेंट एक रेजिस्टेंस है, पीछे के लेवल से हमारा रेजिस्टेंस है। तो ये लेवल निकलेगा तो हम इस लेवल के लिए बैठ सकते हैं और अगर ये लेवल निकलता तो हम और ऊपर के लेवल्स के लिए बैठ सकते हैं। फिर हम निफ्टी में हमें बीस हज़ार एक सौ, दो सौ के लेवल भी हमें देखने को मिल सकते हैं। टिल the time मैं बोलूँ कि निफ्टी में अगर कोई बंदा सोच रहा हो कि शॉर्ट करने की, तो शॉर्ट मत करिएगा प्लीज़, जब तक निफ्टी डेली लो के नीचे, यानी कि आवरली सॉरी डेली चार्ट में प्रीवियस, जैसे कि निफ्टी जब तक प्रीवियस डे लो के नीचे कंटिन्यूसली ट्रेड नहीं करता तब तक हम निफ्टी में शॉर्ट नहीं करेंगे। मैं एक ही चीज़ बोलूँगा, बाई ऑन डिप मार्केट है। मार्केट ने रिवर्स कर लिया, ट्रेंड रिवर्सल हो गया है, क्योंकि वीकली सीपीआर के ऊपर भी है और मूविंग एवरेज के ऊपर भी है, मंथली सीपीआर के ऊपर भी है, मंथली मूविंग एवरेज के ऊपर भी है, डेली सीपीआर के भी ऊपर है, डेली मूविंग एवरेज के भी ऊपर है। Why you will go short? Short नहीं जाना है, बाई ऑन डिप मार्केट है।
अगर मार्केट गिरता है तो बाई करिए। हाँ, अगर आपको ज़्यादा आप बेरिश हैं, कुछ लोगों की मेंटेलिटी होती है कि वो लोग बेरिश ट्रेड ही लेना पसंद करते हैं, तो आप छोटा छोटा स्कैल्पिंग करिए और बुक करिए और निकलिए। So although Nifty looks bullish and breakout के लिए रेडी है, ऑल टाइम हाई के लिए रेडी है। So same as it is, let's talk about bank Nifty. Bank Nifty में बात करूँ तो बैंक निफ्टी एक रेंज में फंसा हुआ था कुछ दिन पहले मंथली सीपीआर में। सो बैंक निफ्टी भी अगर मैं बात करूँ तो बुलिश होने की पूरी आ, फिराक में है, मतलब कि आप लगभग समझ लीजिए बुलिश होने के लिए रेडी है। मंथली सीपीआर के ऊपर है क्लोजिंग, प्लस मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग है, प्लस वीकली हाई निकाल दिया है। अभी बस इसके सामने एक हर्डल है, ये वाला जो हमारा मंथली एक नैरो सीपीआर है ये निकला, और उसके बाद ये हमारा मंथली लेवल 45,782 का लेवल निकला, तो बैंक निफ्टी भी एक रॉकेट मूव देगा हमें अपसाइड के लिए आने वाले कुछ दिनों में। सो, मैं बार बार एक ही चीज़ रिपीट कर रहा हूँ कि don't try to short, don't try to become bearish till the time market के ट्रेंड के साथ चलिए, क्योंकि ट्रेंड अभी बुलिश हो गया है और रिवर्सल हो गया है। समझ लीजिए कि ट्रेंड हमारा चेंज हो चुका है। कुछ लोग जैसे कि पहले शॉर्ट करने की सोच रहे थे, तो शॉर्ट करने की प्लीज़ अवॉइड करिए, क्योंकि वीकली सीपीआर के ऊपर, मंथली सीपीआर के ऊपर, मंथली मूविंग एवरेज के ऊपर है, और सॉरी डेली मूविंग एवरेज के ऊपर है, वीकली मूविंग एवरेज के ऊपर है। भाई यहाँ पे भी देख लीजिए सीपीआर के ऊपर सस्टेन कर रहा है और मूविंग एवरेज के ऊपर। Why you will go short? Short नहीं जाना है, जो भी ट्रेड मिलता है बाई ऑन डिप करिए और उसको ऊपर लेके जाइए। सो इंपॉर्टेंट लेवल्स की अगर मैं बात करूँ तो हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल्स, जैसे कि अगर बात करिए तो शॉर्ट करना है, अगर किसी सज्जन को होता है ना कि मैं शॉर्ट ट्रेड लेना ज़्यादा पसंद करता हूँ, तो मैं यही करूँगा कहूँगा कि जब तक बैंक निफ्टी डे लो के नीचे ट्रेड नहीं करता तब तक बैंक निफ्टी में शॉर्ट नहीं जाइए। और लॉन्ग के लिए हम देखते हैं कि अगर ये दो लेवल्स कल गैप मंडे को गैप अप खुलता है या इस लेवल के नीचे खुलता है या फिर कंसोलिडेशन करके ये लेवल को तोड़ता है, then definitely we can plan long. और टिल द टाइम मैं यही कहूँगा कि बाई ऑन डिप है। और कोई भी छोटे मोटे छोटे मोटे जैसे मान चलिए यहाँ पे सेलिंग आता है तो आप छोटा मोटा स्कैल्पिंग ट्रेड करिए, बट उसको डायरेक्शनली बेरिश मत लेके बैठिए। अपॉर्चुनिटी मिलता है तो शॉर्ट करिए, मैं ये नहीं कहता कि उसको शॉर्ट मत करिए, लेकिन उसको एक लेवल तक के लिए उसको शॉर्ट करिए, क्योंकि ओवरऑल जो ट्रेंड है वो बुलिश है, तो इस मार्केट रिवर्स कर जाता है बार बार। जब आप जब भी देखिए, पिछले दिन आप देख लीजिए, इसको चेक करिए, आप ये दिन देखिए छः तारीख को देखो मार्केट गिरा, रिवर्स कर गया, ठीक है जी। और कल भी देखो मार्केट पहले हाई लगाया, फिर एकदम रिवर्स किया, गिरा, फिर फिर रिवर्स कर गया। तो मैं वही चीज़ कह रहा हूँ, आज फिर देखिए मार्केट गिरा और फिर थोड़ा रिवर्स कर गया, फिर गिरा और फिर रिवर्स कर गया, तो ऑब्वियसली एकदम बुलिश ट्रेंड शुरू हो गया। तो मतलब कि इसमें डायरेक्शनली बेरिश मत बैठिए, छोटे छोटे स्कैल्पिंग ट्रेड करिए। ऑल दो ये लेवल्स निकलते हैं तो आप ये लेवल्स अपने चार्ट पे मार्क कर लीजिए, डेली के लेवल और वीकली लेवल और मंथली लेवल, ये सारे लेवल मार्क कर लीजिए। अगर ये लेवल निकलते हैं then we can plan for long trade. और ऊपर के जो लेवल्स हैं जैसे कि आर वन are to, ये हमारे टारगेट के रूप में हमें ये लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। सो धन्यवाद। सो इसी तरह की ट्रीटमेंट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। आपको यहाँ पे डेली मार्केट के अपडेट मिलते रहेंगे। जो भी मुझे नॉलेज है, जो भी मैं सीखा हूँ, मैं आपके आप सब लोग के साथ शेयर करता रहूँगा इस चैनल में। धन्यवाद।